हेलो हैं वेलकम टूँ माँय यीट्यूव चैनल आरे एट्एक कुषधृशव बहुत थी इंपॉर्टन tj इंप इंपॉर्ट्सिय का नाम था लिमोट स्टेट मैथड़ लिमिट स्टेट मैथड गिसा जो करेंगे इसका असोग मैफत देख लिएते मैं हमने पाइख लेते हैं तो हमें हमने ने नहीं पार्ट में नेका रहा था पर संटेज टैन्स इन्फोस्मंट की संस्क्राइन अचिक लिए तो आज हम देखेंगे इस में हमारे पास कुछ पॉइंट है आर्म और देख लिए इस पुइंट की वाल से लुचाल है एंप्ड पेंट है तो सक्षं हमरे पास होगा वह अण्रेस ओस्ट पर्टी स्रीखra मफित को अगर्टीेये टेम के रिंफोर्टैंट को अगर्टी नो दिया होगा equal to PT limiting के तो हम कहेंगे balance section है हमारे पास ठीक है तो यह भी हमारे पास एक method है section को देखने का कि हमारे पास जो section है वो under reinforced tear, over reinforced tear and balanced tear कौन सा section है यह हमें इससे भी पता लग जाएगा ठीक है next point इसमें important point है value of PT limiting and MU limiting divided by BD square तो यहां पर मैं यह टेबल बना लेता हूं और यहां पर मैं यह टेबल बना लेता हूं यहां पर यह table बनाने के लिए सबसे पहले तो मुझे क्या करना होगा यहां पर लिखना होगा x u limiting x u limiting divided by d दूसरा कालम है हमारे पास r u equal to mu limiting mu limiting divided by BD square और हमारे पास तीसरा कालम बनेगा PT limiting का ठीक है परसंटेज टेंसाइल टेंसाइल रिन्फोस्मेंट और यह आगया x u limiting divided by d यह आगया r u किसके ब्राबर होता है mu limiting divided by BD square अगर यह फामला भी आपको कहीं तो यह वाला जो ग्रेड है यह mild steel का है और यह cold defined bars है यह हमने पास इंडिया में यूज होते हैं फ e 459 फ e 500 ठीक है तो आप लोग सर यह पर चेक कर सकते हैं आपका mostly फ e 500 ही होता है जो यूज होता है ठीक है इनकी वैल्यू हमने पास दिया है अक्सिल कि वाई टीकी वैल्यू जो हमने पास 255 के लिए होते है यह 0.53 यहां पीछा Universe चणिवादी right टीए और यह वे इसकी वैल्यू जो फो टीए हमले test एक लिए इसकी 0.148 FCK, FV250 के लिए, FV415 के लिए हमेरे पास इसकी वाल्यों होती है 0.138 FCK, और FV500 के लिए इसकी वाल्यों होती है 0.133 FCK, और PT Limiting की वाल्यों इसकेस में 250 के लिए हमेरे पास होती है 0.088 FCK, इसके लिए हमारे पास होती है इसकी वाल्यू 0.0479 FC के और इसके लिए इसकी वाल्यू होती है 0.038 FC के ठीक है तो यह आपको वैल्यू बाद में भी यूज होंगी और यह कोड पर भी मिल जाएंगी ठीक है तो उसके बाद हमारे पास है आज तक होडो तो कॉड्ड करता है कि महें पास बोनींच की बैलिक्न के एकल टू है यह और यह यह लेकर लेशन है थे लिम्तिग के दो यह मैं तो हैंसे ही हैंसए हें सूलु chrom हो जाएगा मेरे पास मूर लिब्टिंग के लेस्ट ना रिकॉल तो होगा ठीक है तो मेरे पास यहां पर नोट दी आया है इसको देख लेते हैं गें इन मोमेन आफ रिजिसेंसुनें इन क्रीज है ब्रीग करता है इनले रिलेशनिप को करताइसून यह और रिल्मोस्ट आप्ला पॉइंट तक कहां तक बैलंस पॉइंट तक ठीक है गें इन अल्टिमेट मोमेंट आफ रिस्टेंस विद्ध हाइर ग्रेट अफ कंप्रेट इस मार्जिनल फार लो वैल्यू अपीट एंड बिकम्स प्रोनौंस्ट अली बियांड पीटी इकल टू बीटी लिम्टिंग ठीक है तो इसके हमने नोट पॉइंट देख लिए आगे हम देखते हैं हमेरे पास क्या है नेक्स हमारे पास दूसरा केस है इफ एक्सियू बाइडी लेस्टन एक्सियू लिम्टिंग बाइडी ठीक है अगर हमारे पास यह केस है इसका मतलब हो गया अंडर रिइनफोर्स्ट में क्या करेंगे हम कैसे मुमेंट आफ रेसिस्टेंस निकालेंगे जो भी हमकले पास इसको टो हमरे पास ए обрат यहां तक देए और यहां पास आगया एक्सिव यह आ गया एक्सिव नेट्र लेक्सिस तक यह एक्सिव आ गया और यहां पर हमरे पास ट्रेंड डाइग्राम में हम बात करें जो मैक्सिमुल यहां पास होती थी वह कितनी ओती ती 0.003 यह हमने रिमेंबर कर लेना यह है आल के इस में वाली होगी और यह भी स्ट सोरी एसल नस्ट एसलों स्ट आप्शान स्ट होगी यहाँ पर टेंग एक्वाल टुट तो यह दिवाइद बाई यह तो यहां पर 0.02 थी।। यहां पर यहां पर यहां पर यहां पर यहां पर यह समझ में आई होगी इसको बनाने की कोई जूर्ट नहीं होगी यहां पर तो हम देखें अगर यहां पर दिए इसका तो निकालते हैं तो किसके ब्रावर होता है यह फिर फोर्स इंटु लिए रहां तो हम अभी कंप्रेसिव पोर्स इंटु लिए रहां कर लेते हैं यहां पर इसी फर्क इतना होता है किसी जिगा पर एक्सिव लिम्टिंग होता है यहां पर इसकी वैलीव एक्सिव निकान के लिए इंतु लेएंबいき वीलीव दी माईविशन पॉंट 42tte ग्राट लेशन लिए मैंस जैरो पॉंट 42 फॉक्ति यहां पे हमारे पास ग्रों से हुक्र करें तरह तो χींट थाएगा थो यह सो जाएगा अगर करें और dowride करें एक यहाँ पे यहाँ पर आगया और यहां पर अगया वाला जो किया बहुन है वह हम आगे ले गए थी यहां पर आगए当 0.42 इंटो एक्स यू यहां पर भी यहां पर हमाँ 집 Set यह सब्सेट और करें थीगें अब थी यह के wide इक्वेशन से तो हमारे पास जो म्यू की वैल्यू आ जाएगी 0.36 FCK इंटु एक्सु इंटू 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 1-0.42 इंटू 0.87 Fy इंटू AST ठीक है यह वैल्यू हमारे पास किसकी आगी एक्सु की वैल्यू आगी डिवाइड़ पास 0.36 FCK इंटू बी त तो आप देख लेगना पीशले वाले लेक्षर में और से कौन सी थी वैसे हम जब करेंगे तो तक क्या से क्या का थी क्या करना है तो देख लेना तो उसको जब हम यू को सालो में तो हमारे पास वैंड जाएक है 0.36, xy by d, xy by d, हम इसमें भी से दिवाइड कर देंगे इसको, और d इसे multiply कर देंगे, ठीक है, तो यहां पर आ गया, xy by d, अगर यहां पर d से multiply करेंगे, एक d यहां पर high, एक d से multiply किया, तो यहां पर d square बन जाएगा, और b as it is, यहां पर जाएगा और एक के भी यहां पर जाएगा बाकि यह तर्म भी यहां पर जाएगी यहां पर बाद माइन इस जिए फोटी टू इंटू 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 यह हमेरे पास फार्मला इस में यूज होंगे जो हम एक्जम्पल करेंगे ठीक है तो अगरे इस क्वेशन को हमने निकालना यह वहला जो हम ने निकालना तो हम ने टेंशन से भी निकाल सकते हैं जैसे हमने पीछे देखा था हम यू की ब्राबर होती थी कंप्रेसिव फोर्स यहां पर होगे हमारे पास टेंसाइल फोर्स इंटू लिवराम के ब्राबर ठीक है तो टेंसाइल फोर्स की वाल्यू हमने देखा था पीछे कितनी होती है आप वाई डिवाइड बार 1.15 इंटू एस्टी ठीक है तो यह हमारे पास वाल्यू होती है किसकी टेंसाइल फोर्स की तो इसको हम ऐसे भी लिख सकते हैं इसको हम करेंगे इसको हम इसको हम सब्सक्राइब करेंगे इसको भी आप रिमेंबर कर सकते हैं ठीक है यह लक्षर आपको समझ में आया होगा अगर आपको कोई वीडियो तो आप कोमेंट सेक्षन में पोछ सकते हैं ठीक है थैंक यू इफ यू लाइक वीडियो देन लाइक कोमेंट शेर एंड सब्सक्राइब माइ यूटीव चनल